Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों अभी भी बहुत सारे लोग जो EAPRO बत्तीस सौ ओल्ड है और जो EAPRO A I Tron वाला नया आया है, तो दोस्तों दोनों में कंफ्यूज है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि पुराना खरीद लो, नया खरीद लो, नया वाला बेकार है। कुछ लोग बोल रहे हैं पुराना वाला बेकार है, आप नया वाला खरीद लो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो भी डिफरेंस है दोनों में, मैं बिल्कुल क्लियर कट आपके सामने रखने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद डिसाइड कर पाओगे कि आपको नया वाला EAPRO खरीदना चाहिए या पुराना वाला EAPRO बत्तीस सौ खरीदना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अपनी अपनी प्रेफरेंस होती है। मैं केवल आपको जो दोनों के डिफरेंस है वो बता सकता हूँ। दोस्तों फाइनल डिसीजन आपका ही होगा कि आपको कौन सा लेना है, क्योंकि सबकी प्रेफरेंस अलग अलग होती है, हर व्यक्ति की हर व्यक्ति की सोच अलग अलग होती है। तो सभी अपने लिए आ, सही इन्वर्टर का चुनाव कर पाए, यही मेरा टारगेट रहता है। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी टाइम वेस्टिंग के। और दोस्तों कुछ चेंजेस किए गए हैं, जो चेंजेस मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि दो, दोस्तों जो तीन हज़ार वी ए का नया इन्वर्टर आया है EAPRO Tron, दोस्तों इसमें पहली चीज़ तो कि जो चार्ज कंट्रोलर है, पुराने में हंड्रेड एम्पियर का एम पी पी टी था, यहाँ पे एक सौ चार एम्पियर का M P P T solar charge controller इसमें यूज़ किया गया है। और दोस्तों वी ओ सी सेम ही है, पहले भी एक सौ दस थी, अभी भी एक सौ दस है। और जो वी एम पी है वो भी पहले भी एक सौ अट्ठासी थी, पहले भी अट्ठासी वोल्ट थी, अभी भी अट्ठासी वोल्ट है। तो दोस्तों इनमें कोई भी चेंज नहीं है। जो मेन चेंज है दोस्तों वो जो एस एल फोर सेटिंग है उसमें की गई है, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों एस एल फोर सेटिंग में क्या चेंज हुआ है ये हम बात करें तो दोस्तों पुराने में क्या था कि जब भी आप यहाँ पे दोस्तों पुराने वाले इन्वर्टर का एस एल फोर मोड पहले मैं बता देता हूँ, आपको समझा देता हूँ। दोस्तों पुराने में क्या था कि आपकी बैटरी ओनली ओनली सोलर से चार्ज होती थी, मतलब कि आपने एस एल फोर मोड कर दिया आपके इन्वर्टर में, तो दोस्तों जो पुराने वाला EAPRO बत्तीस सौ था वहाँ पे ग्रिड चार्जिंग ऑफ हो जाती थी, मतलब कि आपकी बैटरी अब सोलर से बिल्कुल भी चार्ज नहीं होगी। चाहे आपकी बैटरी बिल्कुल लो हो गई हो तब भी सोलर से ओ सॉरी ग्रिड से चार्ज नहीं होगी, केवल सोलर से चार्ज होगी। मतलब कि जो बाकी इन्वर्टर में ग्रिड चार्जिंग ऑफ के नाम से जो फीचर आता है यहाँ पे एस एल फोर मोड के नाम से था। मतलब एस एल फोर मोड में देखिए यहाँ पे लोड कैसे चलता था, पहले सो, सोलर पैनल से चलता था, उसके बाद बैटरी से चलता है, फिर ग्रिड से चलता है। जब भी आपकी बैटरी लो हो जाएगी तो फिर ग्रिड पे शिफ्ट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन और था कि आप मेंस को नाइट को यदि कट करना चाहते हो, शाम को छः बजे से सुबह के छः बजे तक कट करना चाहते हो तो वो भी सेट कर सकते हो टाइम, और शाम के छः बजे से दस बजे तक कट करना चाहते हो मेंस को तो वो भी आप कट कर सकते हो। तो दोस्तों ये पुराने वाला इन्वर्टर है, उसकी S L four mode setting थी। अब दोस्तों जो नया आया है EAPRO Tron, तो इसकी सारी सेटिंग मैं आपको डिस्प्ले पे दिखा रहा हूँ। जैसा कि देखिए तो full time charging disable from grid, देखिए दोस्तों परमानेंटली जो ग्रिड चार्जिंग है उसको डिसेबल कर देगा। बट यहाँ पे एक नई कंडीशन लगा दी है कंपनी ने कि देखिए यहाँ पे दोस्तों मेन कट फंक्शन ये भी पहले भी था ये कि शाम को छः बजे से सुबह के छः बजे तक आप ग्रिड को कट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक नया फीचर आया है, N M C normal normal charging on है। यदि एन एम सी आपने ऑन कर रखा है, एज डिफ़ॉल्ट ये ऑन होता है। यदि बैटरी का voltage S B L C ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट डिफ़ॉल्ट आता है ये भी, यदि इससे कम वोल्ट पे आपकी बैटरी चली जाती है तो दोस्तों एस एल फोर मोड में अब ये मेंस से पाँच एम्पियर से आपकी बैटरी को चार्ज करेगा। और कब तक करेगा? जब तक कि S B L C plus one volt नहीं हो जाता, मतलब बारह पॉइंट पाँच वोल्ट तक आपकी बैटरी को चार्ज करेगा मेन से पाँच एम्पियर से। अगर आपने एस बी एल सी ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट सेट कर रखी है तो ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट से जैसे ही आपकी बैटरी नीचे जाएगी तो फिर ये बारह पॉइंट पाँच वोल्ट तक पाँच एम्पियर से आपकी बैटरी को कंटिन्यूसली चार्ज करेगा। दोस्तों मेन चीज़ ये चेंज किया गया है, जबकि पहले क्या था कि आपकी बैटरी बिल्कुल लो के डिस हो जाए तब भी ये ग्रिड से चार्ज नहीं करता था। अब यहाँ पे अगर आपने एन एम सी को ऑफ कर दिया तो दोस्तों उस केस में charge the battery via high and low state as per setting, तो बैटरी हाई और लो एम्पियर से चार्ज कर सकता है जो भी आपने सेटिंग कर रखी है। तो N M C on on है, एन एम सी ऑन है तो केवल पाँच एम्पियर से आपकी बैटरी को चार्ज करेगा। और वो भी कब करेगा? जब जो एस बी एल सी है उससे आपकी बैटरी का वोल्टेज लो हो गया। If the battery voltage become less than S L C B. और दोस्तों देखो यहाँ पे भी सेम फीचर हो सकता है, जो एस बी एल सी है इसको आप सेट कर सकते हो खुद के अकॉर्डिंग। ग्यारह पॉइंट पाँच डिफ़ॉल्ट आता है, इसको आप कम भी कर सकते हो ज़्यादा भी कर सकते हो, तो इसको भी हम शिफ्ट कर सकते हैं। जब भी एस एल सी बी से एस बी एल सी से वोल्टेज कम होगा आपकी बैटरी का तो ये ग्रिड ग्रिड से चार्ज करना स्टार्ट कर देगा, और यदि एन एम सी ऑन है तो पाँच एम्पियर से चार्ज करेगा। और तो दोस्तों ये मेन चेंज किया गया है एस एल फोर सेटिंग में। इसके अलावा दोस्तों मैं बताऊं आपको कि चार्ज कंट्रोलर में चेंज किया गया है, यहाँ पे एक सौ चार एम्पियर का M P P T solar charge controller लगाया गया। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये जो एस एल फोर सेटिंग में चेंज किया है ये अच्छा भी लगेगा, कुछ लोगों को ख़राब भी लगेगा, क्योंकि ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट पे बैटरी जाने का मतलब है कि बैटरी आपकी दस से बीस परसेंट चार्ज ओनली, बिल्कुल डिस्चार्ज कंडीशन पे आ गई है। मतलब ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट से नीचे जाने का मतलब तो डिस्चार्ज हुई, और टेन पॉइंट फाइव पे हमारी बैटरी कट हो जाती है। तो कुछ लोगों को सही भी लगेगा कि यार बारह पॉइंट पाँच तक ये अगर इसे चार्ज कर रहा है, ग्रिड से चार्ज भी करना चाहिए लो होने के बाद, कुछ लोगों को ये ख़राब भी लगेगा। पर यहाँ पे एस बी एल सी को भी आप सेट कर सकते हो, जो बैट ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्ट है इसको आप और भी कम कर सकते हो। तो दोस्तों आपकी प्रेफरेंस है ये, आप कौन सा ख़रीदना चाहते हो। और यहाँ पे अगर दोस्तों हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो देखिए स्ट्रक्चर में भी जो मेन डिफरेंस है वो भी हम देख लेते हैं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे ये है पुराना वाला EAPRO बत्तीस सौ, जो कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ये पुराने वाला EAPRO बत्तीस सौ है। दोस्तों ये है EAPRO Tron, जो कि आप देख पा रहे होंगे इसका थोड़ा साइज़ कॉम्पैक्ट कर दिया गया है और जो फ़ैन की पैलेसिंग है पीछे की साइड वो दोनों फ़ैन एक साइड कर दिए हैं। देखिए मैं आपको और दिखा देता हूँ, एक फ़ोटो के द्वारा समझा देता हूँ ये चीज़ भी। और और दोस्तों यदि हम बैक पैनल को देखें दोनों को तो दोस्तों कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, बस इसमें जो ट्रॉन वाला है इसमें दोनों फ़ैन एक साइड कर दिए हैं और इसका साइज़ थोड़ा कॉम्पैक्ट हो गया है पहले की तुलना में। और दोस्तों यहाँ पे जो न्यूट्रल इनपुट आउटपुट और अर्थिंग वायर लगाने के लिए जो पीछे वायर दिए गए थे, यहाँ पे भी एक प्लेट लगा दी गई है। बस इतना सा मेनली डिफरेंस है। और जो ये कूलिंग फ़ैन है दोनों एक साइड शिफ्ट कर दिए हैं और यहाँ पे वही स्विच है और कुछ खास डिफरेंस नहीं है। और फ्रंट पैनल में देखें तो थोड़ा साइज़ कॉम्पैक्ट कर दिया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे EAPRO Tron वाला थोड़ा कॉम्पैक्ट साइज में हो गया, पहले से हल्का सा छोटा हो गया है। तो दोस्तों ये थे मेन डिफरेंस। दोनों ही इन्वर्टर अच्छे हैं, आप कोई भी ले सकते हो, वो आपकी प्रेफरेंस पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों कुछ खास चेंजेस नहीं किए गए, बस M P P T update किया गया है, मुझे तो यही खास लगा। एस एल फोर में थोड़ा सा चेंज किया गया है तो वो भी बहुत सारे लोगों को पसंद भी आएगा और कुछ को नहीं भी आएगा।